नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान की यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो में। मित्रों, कुछ चीज़ें आपसे मैं शेयर करना चाहता हूं, बस एक मिनट, उसके बाद मैं संस्कृत के आखिरी इस वीडियो को, संस्कृत का जो पंचामृत वीडियो की मैं श्रृंखला बना रहा था, आज सातवें वीडियो और लास्ट वीडियो का आज आपके बीच ला देने वाला हूं। निश्चित तौर पे इस सातों वीडियो से मैं गारंटी लेता हूं, जितनी चीज़ें मैंने बताया अगर उतनी आपने कर लिया है तो निश्चित तौर पे कितनों भी आप संस्कृत में कमजोर हैं, आपके पंद्रह से ऊपर ही नंबर बनने वाले हैं। मैं इतना कहूंगा कि मेरे कंटेंट से आप बीस नंबर से ज़्यादा पा जाएंगे, ठीक है, बस आपको विश्वास करना है। एक बात मैं बताना चाहूँगा, कुछ लोगों ने जो है ट्विटर कैंपेन वगैरह जो मैंने आपके लिए चलवाया था उस पर विरोध किया और विरोध ही नहीं किया, जो कुछ कर सकते थे लोगों ने किया, ठीक है। मैं नहीं बताने वाला हूं किसने क्या किया मेरे चैनल के खिलाफ या क्या चीज़ें चली, बस मैं इतना कहना चाहूँगा, कौन कहता है कि अकेला हूं मैं, हजारों दुआओं का काफिला है मेरे साथ। तो मित्रों, आप सभी की दुआएं हमारे साथ हैं, तो निश्चित तौर पे फिलहाल मुझे कुछ होने वाला नहीं है, नहीं आपके इस इंस्टीट्यूट को एक जीमेल आईडी और पासवर्ड पर चलने वाला होता है, इसे भी कुछ नहीं होने वाला है। जब तक आपकी दुआएं हैं मैं ऐसे ही चलता रहूँगा, ठीक है, अभी लंबा चलूँगा। देखिए मित्रों, आज जो है यह सातवां वीडियो होने वाला है और इस सातवें वीडियो में संस्कृत का लास्ट वीडियो मैं इसे कह रहा हूं, और इस वीडियो में मैं आपके संधि के सूत्रों को बताता हूं, ठीक है। जो संधि होता है, जो विशेष करके स्वर संधि होता है, उस स्वर संधि के सूत्रों को मैं आपके बीच बताने वाला हूं। तो आप सभी लोग जो है अगर कॉपी और नोट्स बनाते हैं तो निश्चित तौर पे मेरे साथ लिखने का प्रयास करिएगा, ठीक है। ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा, लेकिन हाँ समझाने में कुछ टाइम लग सकता है, ठीक है। देखिए, सबसे पहली बात तो संधि कितने प्रकार की होती है, तो आप सभी लोग जानते हैं संधि जो है कितने प्रकार की होती है। संधि तीन प्रकार की होती है। कौन कौन सी? एक होती है स्वर संधि, एक होती है व्यंजन संधि, ठीक है, एक होती है व्यंजन संधि और एक होती है विसर्ग संधि। तो जो आपके डीएलएड के सिलेबस में है उसमें जो है यही स्वर संधि है, और इस स्वर संधि के सूत्र जो होते हैं उस सूत्र से आपसे क्वेश्चन किया जा सकता है। तो सूत्रों को समझने समझने का आप प्रयास करिए। मित्रों, आप सभी लोग जानते हैं इस स्वर संधि को अच कहते हैं, अच संधि कहते हैं, इसे हल संधि कहते हैं और इसे विसर्ग संधि कहते हैं। अच संधि इसे क्यों कहते हैं? क्योंकि इस संधि में जितने भी कार्य होते हैं, जितने भी कार्य नियम बनाए जाते हैं, वो अच प्रत्याहार के अंदर ही होते हैं। और व्यंजन संधि में जितने भी नियम होते हैं वो हल प्रत्याहार के अंदर होते हैं। और विसर्ग संधि, विसर्ग संधि अलग है इन दोनों से, ठीक है, माहेश्वर सूत्र से थोड़ा सा अलग है। तो मैं आपके जो है स्वर संधि के बारे में बात कर रहा हूं। आप सभी लोग जानते हैं स्वर संधि कितने प्रकार का होता है। तो मित्रों, स्वर संधि का पहला प्रकार होता है, पहला प्रकार होता है दीर्घ स्वर संधि। क्या होता है? दीर्घ स्वर संधि, ठीक है।
अब मैं आपको ज्ञानी नहीं बनाने वाला हूं, ठीक है। पहला संधि है दीर्घ स्वर संधि। मैं आपको एक कतई नहीं कहूंगा कि आप इस चीज में आप ज्ञानी हो जाइए, नहीं, आप नंबर ले लीजिए, बस मेरा इतना कारण है आपको इस वीडियो को बनाने के लिए, बस आप नंबर ले लीजिए। दीर्घ स्वर संधि का जो सूत्र होता है मित्रों, जो सूत्र संस्कृत का सूत्र होता है, उस आपसे क्वेश्चन किया जाएगा कि दीर्घ स्वर संधि के संस्कृत के सूत्र की व्याख्या करिए और उदाहरण दीजिए, दो नंबर में आएगा। तो जैसे ही आप सूत्र लिख देंगे, दीर्घ स्वर संधि का सूत्र होता है अकह सवर्णे, अकह सवर्णे दीर्घ। क्या होता है? अकह सवर्णे दीर्घ, ठीक है। इस स्वर संधि के दीर्घ स्वर संधि का जो होता है उसका सूत्र होता है। आप जैसे ही इतना लिख देते हैं कि स्वर दीर्घ स्वर संधि का सूत्र होता है अकह सवर्णे दीर्घ, आपको एक नंबर मिल जाएगा। उसके बाद आप इसकी व्याख्या कर देनी है। मित्रों अगर आप इसकी व्याख्या नहीं जानते हैं, ठीक है, आप इसकी व्याख्या जो है नहीं कर पा रहे हैं, आपको नहीं पता है, आप हिंदी में इसकी परिभाषा याद कर लीजिए, बस इसमें आप दिमाग मत लगाइए, इसमें आप भटक जाएंगे, मुझे पता है आप भटक जाएंगे, इसमें आप दिमाग मत लगाइए। इसका फार्मूला होता है अकह सवर्णे दीर्घ है, ठीक है। इसका फार्मूला क्या होता है? अकह सवर्णे दीर्घ है, ठीक है। अब इसकी जो व्याख्या आपको करने के लिए है, हिंदी में आप परिभाषा लिख दीजिए, आपको दो नंबर पक्का हो जाएगा, ठीक है। तो मैं परिभाषा भी लिखा रहा हूं और आपको समझाने का भी प्रयास कर रहा हूं। देखिए मित्रों, अक प्रत्याहार जो होता है, जो अक प्रत्याहार होता है अ ई उ री री होता है। अक प्रत्याहार के अंतर्गत आ ई उ री री आता है। इसके बाद, ठीक है, व्याख्या में देखिएगा, अक प्रत्याहार के बाद कोई सवर्ण आए, कोई कोई सवर्ण आए, सवर्ण का मतलब क्या होता है? सवर्ण का मतलब होता है समान वर्ण, यही समान वर्ण अ ई उ री री। इसका एक कंडीशन है, चाहे ह्रस्व हो या दीर्घ हो, दोनों मिलकर के हमेशा क्या होते हैं? दीर्घ हो जाते हैं, ठीक है। अब आपको मैंने ये समझा दिया, ठीक है, अब आपको समझा दिया, आपको लिखना, व्याख्या में कैसे लिखना है, व्याख्या में यही लिखना है, यदि यदि ह्रस्व या दीर्घ, यदि ह्रस्व या दीर्घ, ह्रस्व या दीर्घ अक अर्थात अर्थात अ ई उ री री के बाद, री री के बाद, ली ली के बाद कोई समान स्वर आए, कोई समान स्वर आए, कोई समान स्वर आए तो दोनों मिलकर, दोनों मिलकर दीर्घ हो जाते हैं, दोनों मिलकर दीर्घ हो जाते हैं। अब आपको अगर ये चीजें नहीं आती हैं तो मैं इतना जरूर कहूंगा कि आपको अच्छा नंबर अगर गेन करना है तो आप रट लाली, रट डालिए, और रटने का कोई औचित्य ही नहीं है भाई। अकह सवर्णे दीर्घ है, अक प्रत्याहार के बाद कोई समान वर्ण आए तो दोनों मिलकर के दीर्घ हो जाते हैं, अक प्रत्याहार के बाद कोई समान वर्ण आए तो दोनों मिलकर दीर्घ हो जाते हैं। और अक प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले वर्ण कौन कौन से होते हैं? आ ई उ री री।
पहली वीडियो में मैंने माहेश्वर के सूत्र से शुरुआत किया था। यदि ह्रस्व या दीर्घ अक अर्थात आयु री के बाद कोई समान स्वर आए, कोई समान स्वर का मतलब आ ई उ री री, ह्रस्व या दीर्घ कुछ भी आ जाए तो दोनों मिलकर हमेशा क्या हो जाते हैं, दीर्घ हो जाते हैं। जैसे विद्याधन आलय, नीचे एक जो है उदाहरण लिख दीजिएगा, विद्याधन आलय, ठीक है। यहां पर देखिए अंत में बड़ा आ आ रहा है और यहां पर बड़ा आ आ रहा है, ये दोनों मिलकर के हमेशा क्या होंगे, हमेशा जो बनाएंगे हमेशा दीर्घ बनाएंगे। यहां चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, चाहे बड़ा हो चाहे छोटा हो, जब दोनों मिलेंगे समान हमेशा क्या बनाएंगे, दीर्घ बनाएंगे। जैसे नदी धन ईस, नदी धन ईस, देखिए यहां पर बड़ी ई है और यहां पर बड़ी ई है, ठीक है, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, नदीस, ठीक है। अब जैसे मैं कहूं कपिधन ईस, कपि धन ईस, कपिधन ईस, यहां पर देखिए छोटी ई है, यहां पर बड़ी ई है, यहां पर छोटी ई, यहां पर बड़ी ई, लेकिन तब भी दोनों मिलकर के बड़ी ई का निर्माण करेंगे और हो जाएगा कपीस। क्या हो जाएगा, कपीस, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं पहला जो संधि है दीर्घ स्वर संधि आपने समझ लिया। दीर्घ स्वर संधि होता क्या है और दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण क्या, सॉरी, दीर्घ स्वर संधि का सूत्र क्या होता है और इसको आपको व्याख्या कैसे करनी है आपको पता चल गया। मेरा पूर्णतः विश्वास है कि आपको आ गया होगा। अगर नहीं आता है तो ऑनलाइन में यही फायदा है, हमको पीछे कर लीजिए, फिर से देख लीजिए, ठीक है। तो पहली संधि समाप्त होती है। अब दूसरी संधि की बात करते हैं मित्रों, गुण स्वर संधि। किसकी बात करते हैं, गुण स्वर संधि। मित्रों देखिए गुण स्वर संधि, अब जरूर 100% आपसे बस यही पूछा जाएगा कि गुण स्वर संधि का सूत्र लिखिए और उसकी व्याख्या कर दीजिए। दो नंबर में आएगा, गुण स्वर संधि का सूत्र लिखिए और उसकी व्याख्या कर दीजिए। गुण स्वर संधि का सूत्र जो होता है मित्रों आद गुण होता है। क्या होता है, आद गुण। इस, इसका जो सूत्र होता होता है आद गुण है, ठीक है। अब देखिए कुछ लोग जो है अब आद गुण को परिभाषित करने के चक्कर में आपका हो सकता है कि आप फॉरवर्ड माइंड से इधर उधर हो जाए, तो व्याख्या मैं आपको लिखा देता हूं, बस आप इसे याद कर लीजिएगा, ठीक है। व्याख्या अभी मैं इसे भी बता देता हूं, ठीक है। व्याख्या आप लिख लीजिए, यदि आ या आ के बाद, यदि आ या आ के बाद, यदि आ या आ के बाद ई उ री री आए, ई उ री री आए, या ई उ री री न लिखिए तो मैं आपको बता देता हूं, यदि ह्रस्व या दीर्घ, यदि आया आ के बाद कोई असमान स्वर आए, कोई असमान, कोई असमान स्वर आए, असमान स्वर आए तो, कोई असमान स्वर आए तो दोनों मिलकर, दोनों मिलकर समोगुणी हो जाते हैं, समोगुणी हो जाते हैं।
एक, एक उदाहरण, ए, एक, एक व्याख्या ये हो गया, और एक व्याख्या जो आप हिंदी में याद करते हैं, याद कर लीजिए। यदि आ या आ के बाद, यदि आ या आ के बाद, एक परिभाषा ये है, ठीक है, एक परिभाषा ये, एक परिभाषा ये, यदि आ या आ के बाद ई उ री री आए तो, आए तो ई का ए, ई का ए, उ का ओ, री का अर, अल और री का अल हो जाता है, हो जाता है, ठीक है। अब दोनों परिभाषा उतार लीजिए। अब देखिए मैं इसकी व्याख्या कर देता हूं, निश्चित तौर पे आपको व्याख्या करने की कोई जरूरत नहीं है, आपको प्रकांड विद्वान बनने की कोई आवश्यकता नहीं, दोनों व्याख्या आप लिख लीजिएगा, ठीक है। इसमें से दो जो आसान लगे आप छाप दीजिएगा, आपको नंबर मिल जाएगा, ठीक है। देखिए यदि आया आ के बाद कोई असमान स्वर आए तो दोनों मिलकर समोगुणी हो जाते हैं, बस आद गुण है, आद गुण है। आया आ के बाद कोई असमान स्वर आए, इसका मतलब यही है, यही है, आया आ के बाद अ या आ, आ या आ के बाद कोई असमान स्वर आए, कोई असमान स्वर आए, दोनों मिलकर के समोगुणी हो जाते हैं, अर्थात दोनों मिल जाते हैं। देखिए जैसे मैं बताता हूं, रमाधन ईस, रमाधन ईस क्या है, रमाधन ईस है। अब देखिए रमा में जो है आखिरी वर्ड क्या आ गया, आ, और यहां पर जो पहला वर्ण आ गया ई, आ और ई मिलकर के आप बताइए, मैं इस परिभाषा को वो एक, एक बार भूल जाता हूं, आ और ई मिलकर के क्या बनाते हैं आप बताइए, आप बताइए आ और ई मिलकर के क्या बनाते हैं। आप कहेंगे भैया आ और ई मिलकर के ए बनाते हैं। तो जब रमाधन ईस हो गया और आ और ई मिलकर के ए बना रहे हैं तो इसका मतलब क्या हो गया, रमेश ना हो गया। तो आ के बाद कोई असमान स्वर आया, ई आ, आ मतलब जो बड़ा आ है इसके असमान ही तो है, समान तो है नहीं, ई जो ई आया है वो असमान है, तो दोनों मिलकर के समोगुणी हो जाते हैं, अर्थात दोनों मिलकर के ए का निर्माण कर लेते हैं। और दूसरी परिभाषा में यदि आया आ के बाद यू लिया है तो ई का ए, उ का ओ, री का अर, री का अल हो जाता है। तो अगर पहली परिभाषा को आप साबित करना चाहते हैं तो यही हो गया, दूसरी परिभाषा को आप साबित करना चाहते हैं तो यही हो गया। कोई दिक्कत है? नहीं दिक्कत है, ठीक है। अब ढेर सारे उदाहरण आपके बीच रहेंगे, तो आप उदाहरणों पर प्रैक्टिस करिएगा ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि संधि से उदाहरण से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इसका फार्मूला तो जरूर रख लीजिएगा कि गुण स्वर संधि का जो फार्मूला होता है वो होता है आद गुण है। दीर्घ स्वर संधि का जो फार्मूला होता है वो होता है अकह सवर्णे दीर्घ है, और उसकी जो व्याख्या है, व्याख्या आप रट लीजिएगा, ठीक है। और मैं समझाने का प्रयास भी कर रहा हूं, ऐसा नहीं है समझा नहीं रहा हूं, समझा रहा हूं, ठीक। चलिए हो गया गुण स्वर संधि। अब उसके बाद हम बात करते हैं मित्रों वृद्धि स्वर संधि की, ठीक है। किसकी बात करते हैं? वृद्धि स्वर संधि। वृद्धि स्वर संधि। वृद्धि स्वर संधि का जो फार्मूला होता है मित्रों, वो होता है फार्मूला वृद्धि रेच। क्या होता है? वृद्धि रेच। ठीक है, अब आपको याद करना है, अगर वहां पे आ गया कि वृद्धि स्वर संधि का फार्मूला लिखिए एक नंबर में, बस यही वृद्धि रेच लिख दीजिएगा, आपका काम खत्म, एक नंबर मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। और अगर कहा व्याख्या कर दीजिए तो यहां पर व्याख्या लिख दीजिएगा इसे, और व्याख्या में धड़ाक से लिख दीजिएगा वृद्धि रेच, वृद्धि रेच। ठीक है, इसका परिभाषा देखिए, यदि आ या आ के बाद, ठीक है, यदि आ या आ के बाद, आ के बाद, यदि आ या आ के बाद एच प्रत्याहार, एच वृद्धि, एच वृद्धि, वृद्धि एच, वृद्धि एच, अर्थात यदि आया आ के बाद एच प्रत्याहार में कौन कौन सा आएगा, मैंने पहले बताया था, एक एच प्रत्याहार में एच प्रत्याहार ए ऐ ओ औ, ए ऐ ओ औ आए तो ए ऐ अगर आ रहा है तो ए ऐ आए आ रहा है, आ रहा है तो वृद्धि, अर्थात वृद्धि हमेशा ऐ बनेगा, तो ऐ तथा ओ या औ आए, ओ या औ आए, आए तो हमेशा औ, हमेशा वृद्धि, हमेशा वृद्धि औ बन जाता है। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत है। देखिए यदि आया आ के बाद एच प्रत्याहार, एच प्रत्याहार में कौन कौन सा आता है? ए ओ च, ऐ औ च, ए ए ओ ङ, देखिए यही होता है ना, ए ओ ङ, ए ओ ङ, ऐ औ च। माहेश्वर सूत्र आप याद किए हैं। तो एच प्रत्याहार के अंतर्गत कौन आता है? ए ओ, अंतिम वाला छोड़ देते हैं, इसे काट देंगे, ए ओ ऐ ओ, यही आता है ना। ठीक है, तो यदि आया आ के बाद एच प्रत्याहार अर्थात ए ऐ ओ औ आए तो ए ऐ का वृद्धि होगा तो क्या बनेगा? ऐ। ओ औ का वृद्धि होगा तो क्या बनेगा? औ। हमेशा वृद्धि बनेगा, हमेशा बड़का बनेगा, छोटका नहीं बनेगा। ठीक, बस इसका एक ही कंडीशन है कि पहले आया आ आना चाहिए। ठीक है, जैसे मैं कहूं एक धन एक, एक धन एक क्या होगा भैया? दुई नहीं होगा, दुई तो नहीं होगा। देखिए यहां पर एक में अंतिम में छोटा आ आ रहा है, अब यहां पर देखिए भैया छोटा मतलब ए आ रहा है, आपने देखा इसके बाद कुछ भी आ जाए, ए ऐ ओ औ आ जाए, आया आ के बाद हमेशा क्या हो जाता है? वृद्धि हो जाता है, वृद्धि हो जाता है, वृद्धि क्या हो जाएगा? हमेशा ऐ बनेगा, ऐ बनेगा तो क्या हो जाएगा? एक एक, क्या हो जाएगा? एक एक।
जैसे मैं आपसे कहूँ महाधन औषधम, महाधन औषधम, यहाँ पर देखिए बड़ा आ गया, दीर्घ आ, यहाँ पर देखिए औ आ गया, ठीक है। चाहे छोटका ओ आ जाए, चाहे बड़का औ आ जाए, चाहे छोटका ए आ जाए, चाहे बड़का ए आ जाए, हमेशा क्या बनेगा? हमेशा वृद्धि बनेगा, अर्थात बड़का ही बनेगा। क्या हो जाएगा? औ बन जाएगा ना, क्या हो जाएगा? महौषधम। क्या हो जाएगा? महौषधम, ठीक है। इसी तरीके से दो ही आप उदाहरण लिख दीजिएगा और इसी तरीके से आप व्याख्या कर दीजिएगा। निश्चित तौर पे इसे याद करिएगा, उसको तो आपको जरूर याद करना है। इसका जो फार्मूला है वृद्धि रेचि, इसे 100% याद करके रखना है, ठीक है। चलिए तीन, तीन संधि हो गई ना। चौथे संधि की बात करते हैं मित्रों, यण स्वर संधि। किसकी बात करते हैं? यण स्वर संधि की बात करते हैं। यण स्वर संधि, यण स्वर संधि, इसका जो फार्मूला होता है, एक मैंने जो, अगर आपने पूरा वीडियो नहीं देखा है संस्कृत का ना, तो एक मैंने वीडियो की एक प्लेलिस्ट बनाई है, उस प्लेलिस्ट में जाइए, पहले से लेकर के आखिरी तक देख लीजिए। मैंने जो जो सजेशन दिया आपको वो करना है, और जो मैंने वीडियो में बताया उसे आपको घोल के पी जाना है, ठीक। देखिए यण स्वर संधि का जो सूत्र होता है वो होता है इको यणच। क्या होता है? इको, इको यणच। बस अगर आपसे पूछा जाए कि भैया यण संधि का जो है सूत्र लिख दीजिए, तो डायरेक्ट लिखिएगा इको यणच। अब व्याख्या कर दीजिए। व्याख्या, इसका व्याख्या बहुत आसान है। इक, इक, इको यणचि, इको यणचि, इक का यण हो जाता है, इक का यण हो जाता है, बस बवाल खत्म। इक प्रत्याहार, यण प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले वर्ण जो जो है आपको पता है। व्याख्या है, यदि इक आता है, इक प्रत्याहार, इक प्रत्याहार अर्थात इक प्रत्याहार के अंतर्गत कौन कौन से आते हैं? ई, उ, री, री। इक प्रत्याहार, यदि इक प्रत्याहार ई, उ, री, री के बाद, के बाद, के बाद कोई, ध्यान से सुनिएगा, इक प्रत्याहार के बाद कोई असमान स्वर आए, असमान स्वर आए तो यण हो जाता है। यण अर्थात यण प्रत्याहार के अंतर्गत कौन कौन सा आता है? य, व, र, ल हो जाता है।
बवाल खत्म। आपको इतना याद कर लेना है। यदि एक प्रत्याहार ई उ री री के बाद, यही एक चीज आपको अतिरिक्त याद करना, असमान, इसमें नहीं दिखाई दे रहा होगा असमान, लेकिन ये आपको याद करना है। असमान स्वर आए तो इक का यण हो जाता है। इक का यण का मतलब ई का या, उ का व, री का र, री का ल हो जाता है। उदाहरण देख लीजिए भैया, परिधन आवरण, क्या मैंने लिखा? मैंने लिखा परिधन आवरण। यहां पर देखिए छोटी ई आ रहा है, आ रहा है ना, इक में छोटी ई, और यहां पर देखिए असमान स्वर आ रहा है आ, ठीक है, असमान स्वर है ना, ई से तो असमान है, इतना तो आप जानते हैं, असमान आ रहा है, तो ई का क्या हो जाएगा? या, ई का या हो जाएगा ना, तो हो जाएगा भैया पर्यावरण। अब देखिए जैसे मैं कहता हूं प्रतिधन एक, प्रतिधन एक, अब बताइए यहां पर छोटी ई आ रहा है, यहां पर ए आ रहा है, इक का यण हो जाता है ई का। अब इस ए से कोई मतलब नहीं है, इस ए से कोई मतलब नहीं है, ई के बाद असमान वर्ण आ गया, ई के बाद असमान स्वर आ गया, तो ई का हमेशा क्या हो जाएगा? या हो जाएगा, हो जाएगा प्रत्येक। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं यह भी आपको समझ में आ गया है। बस आपको समझना है यण स्वर संधि का जो फार्मूला होता है इको यणचि होता है, इक का यण हो जाता है। यदि इक प्रत्याहार ई उ री री के बाद कोई असमान स्वर आए तो यण अर्थात य व र ल हो जाता है, लेकिन ये क्रमशः, यहां पर क्रमशः लिख लीजिएगा, आए तो यण, बस कोई दिक्कत नहीं यार, इतना आप लिख देंगे आपका काम हो जाएगा। ठीक है, चलिए आखिरी जो संधि का जो आ, मतलब स्वर संधि का जो आपके सिलेबस में है वो है अयादि स्वर संधि। क्या है? अयादि स्वर संधि। ठीक है, आखिरी है अयादि स्वर संधि। अयादि स्वर संधि का जो फार्मूला होता है वो फार्मूला है एचो अयवा यावह, एचो अयवा यावह। ठीक है, ये आपका फार्मूला होता है एचो अयवा यावह। इसको लिख लीजिएगा अच्छी तरीके से, मैं इसका व्याख्या कर देता हूं। आपको लगेगा कि यार ये व्याख्या थोड़ा सा कठिन हो जाएगा, नहीं बहुत सरल है। एचो अय या वा या वह, देखिए समझिए, एच सबसे पहले क्या है? एच, जहां भी एच आ जाए, एच प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले वर्ण कौन कौन से हैं? ए, ऐ, ओ, औ।
जहां भी एच आ जाए, ध्यान से सुनिएगा, यदि ए ऐ ओ औ के बाद के बाद कोई असमान, कोई असमान, देखिए समान वर्ण कहां आ रहा था? समान वर्ण केवल और केवल दीर्घ स्वर संधि में आता है और बकिया असमान याद कर लीजिएगा। समान कहां आएगा? केवल पहले में दीर्घ में, और बकिया असमान आएगा। यदि ए ऐ ओ ओ अर्थात एच प्रत्याहार के बाद कोई असमान स्वर आए, इसमें वर्ण नहीं लिखना है, स्वर लिखना है, क्योंकि स्वर संधि आप पढ़ रहे हैं, स्वर आए तो एचो अय, ए का आय, एचो अय वा या वह, एच का मतलब ए का अय, अय का आय, ओ का अव, औ का आव, आए तो ए का अय, ओ का अय का आय, ठीक है, ओ का अव, औ का आव हो जाता है। काम खत्म। ठीक है, फार्मूला आप ऐसे रख लीजिएगा, आपको याद करना है। एच प्रत्याहार के बाद कोई असमान वर्ण स्वर आए तो ए का आय, ऐ का आय, ओ का औ, औ का आव हो जाता है। ठीक है, अब देखिए यहां पर मैं लिखता हूं नेधन अन, निधन, उदाहरण एक जरूर आप डाल दीजिएगा नीचे, ठीक है, उदाहरण एक जरूर डालिएगा, भले उदाहरण न कहा हो लेकिन डाल दीजिएगा। नेधन यन, यहां पर देखिए ए आ रहा है, आप लिखिएगा इसी तरीके से। यहां पर देखिए ए आ रहा है और यहां पर देखिए आ आ रहा है। ए के बाद आ आ जाए अर्थात एच के बाद असमान वर्ण आ रहा है नहीं, असमान है, तो ए का क्या हो जाएगा? अय हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निधन अन, नयन। ठीक, अब जैसे मैं कहूं नय धन अक, नय धन अक क्या हो जाएगा? यहां पर देखिए अय आ रहा है और यहां पर आ आ रहा है। आप जानते हैं अय का क्या हो जाएगा? अय का आय हो जाएगा। ठीक है, आय क्या हो जाएगा? यहां पर अय हट जाएगा, यहां पर क्या हो जाएगा? यहां पर आय अर्थात नायक। ठीक है, अब देखिए पो धन अन, यहां पर देखिए ओ आ रहा है और यहां पर आ आ रहा है। अभी आपने देखा एच, एच प्रत्याहार में ओ भी आ रहा है, ओ के बाद असमान वर्ण आ रहा है, असमान स्वर आ रहा है, तो ओ का क्या हो जाएगा? अव हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अव, अव हो जाएगा ना, तो हो जाएगा पवन।
अगर यहीं पर पौधन, पौधन अन लिख दिया जाए तब क्या हो जाएगा? औ धन अ मिलकर के क्या बनाएंगे? औ का आओ, औ का आओ हो जाएगा पावन। कोई दिक्कत? इसी तरीके से ढेर सारे उदाहरण आपके बुक में होंगे तो आप उसे देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, उम्मीद करता हूं आप चीजों को लिख लिए होंगे और निश्चित तौर पे संधि के जितने भी सूत्र आपकी परीक्षा में आ सकते हैं मैंने आपको बता दिया, ठीक, मैंने आपको बता दिया। अब देखिए, मैं आपको काम देता हूं, इस काम को आपको करना है, इस काम को आपको करना है क्योंकि यह लास्ट वीडियो है। इस वीडियो के बाद मैं संस्कृत के सेमेस्टर का जो संस्कृत होता है उसे मैं नहीं पढ़ाऊंगा। आपको कुछ काम देता हूं, उस काम को आपको कर लेना है, ठीक है। मैंने इतना बता दिया, इतना पढ़ा दिया, कितने के नोट्स आपने बना लिया, चार पन्ना का नोट्स होगा बिल्कुल, और उसी चार पन्ने में से मैं कितना फंसा दूंगा वो आप जरूर देख रहे होंगे। देखिए, आपको जो है संस्कृत की गिनती, आपको संस्कृत की गिनती 20 तक याद कर लेनी है, पहला काम हो गया, ठीक है। जो मैंने पढ़ाया है, जो मैंने पढ़ाया है उसका नोट्स आपको बना लेना है, उसके बाद उसे रट जाना है। आपको विद्वान नहीं बनना है, मैं यहां पर लिख देता हूं, आपको संस्कृत का विद्वान नहीं बनना है, आपको नंबर अच्छा पाना है। तीसरा होमवर्क यह है, तीसरा होमवर्क है पठ धातु, पठ धातु का रूप, पठ धातु का रूप पांचों लकारों में याद कर लेना है, पांचों लकारों में, पांचों लकारों में याद करना है, ठीक है। आपको याद करना, नहीं याद करेंगे तो आप पीछे रहेंगे, पांचों लकारों में याद करना है। उसके बाद जो शब्द रूप है, जो शब्द रूप है, जैसे बालक, पुस्तक, गुरु, नदी, बालक, पुस्तक, गुरु, नदी, लता, ठीक है, तथा जो, जो शब्द रूप, जो शब्द रूप सातवीं और आठवीं की माध्यमिक शिक्षा परिषद में है, माध्यमिक शिक्षा परिषद की किताब में है, माध्यमिक शिक्षा परिषद की बुक में है, उसे जरूर देखें, उसे जरूर देखें, ठीक है, उसे जरूर देखें, क्योंकि मैं जानता हूं आपसे बहुत ज्यादा पूछा जाएगा गुरु का, आपसे नदी का, आपसे बालक का, आपसे लता का, और आपसे इसका भी रूप पूछा जा सकता है गंगा का, ठीक है। तो आपको इतने रूप तो याद होने चाहिए, क्योंकि अगर आपको अच्छा नंबर लेना है इतने आपको याद करने हैं, ठीक।
उसके बाद जो मैंने माहेश्वर सूत्र बताया है, पहली वीडियो में माहेश्वर सूत्र मैंने बताया है, माहेश्वर सूत्र। तो माहेश्वर सूत्र आपको चौदहों माहेश्वर सूत्र रट जाना चाहिए, रट जाना चाहिए। जैसे मैं बताता हूँ, आई ई उड़ा री का ए ओंगा ए ओचा हया वरट लड़ या मंगाड़ा नाम झबैया घट दस जब घट दस खप छठ थ चटतो कपय सक्सर हल। इस तरीके से आपको भी पूरा याद होना चाहिए, याद होना चाहिए। याद होने पर आप कोई भी प्रत्याहार आएगा, कोई भी प्रत्याहार आएगा, और प्रत्याहार कैसे बनता है मैंने आपको बताया। प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले जो वर्ण होते हैं आप उसका टिक लगा पाएंगे, अगर नहीं याद है तो नहीं लगा पाएंगे, ठीक है। तो आपको इतना काम जरूर करना है और जो मैंने पढ़ाया है उसके नोट्स को पढ़ करके रट जाना है। और मैं आपको इतना करने के बाद मैं आपको बता दूं कितना नंबर पाएंगे आप, जो है 25 नंबर पाएंगे। आप 25 नंबर पाओगे। हो सकता है मैं 25 ना कह दूं, एक नंबर मैं कम कर देता हूं भाई, एक नंबर आपके इधर उधर से आ सकता है। मैं 24 नंबर की गारंटी ले सकता हूं इतना करने के बाद, ठीक है। तो आपको इतना काम काम दिया हूं मैं, होमवर्क दिया हूं। आज लास्ट वीडियो था संस्कृत का, सात वीडियो की एक कंबाइंड पैकेज यूट्यूब पर विराजमान हो गई है। आप इसे अपने मित्रों तक शेयर कर दीजिएगा, वो भी पढ़ें और अच्छे नंबर गेन करें, ठीक है। आगे मैथ की वीडियो मैं प्रॉपर देता रहूंगा। आखिरी लाइन बोल करके वीडियो को समाप्त करूंगा। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा। न हो मायूस ने घबराई अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। आज अगर आज अगर संघर्षों की रात काट कट रही है तो निश्चित तौर पे आने वाला समय सूर्योदय का होगा, सफलता का सूर्योदय होगा, ये तय है। आज नहीं तो कल चमकेंगे जरूर हम, मतलब हम नहीं आप भी चमके, आप चमकेंगे। अगर मैं अपने ऊपर बोल रहा हूं इसका मतलब मैं नहीं होता, इसका मतलब है आप। आज नहीं तो कल चमकेंगे हम, इसका मतलब अगर आप वर्तमान को घसीट रहे हैं तो भविष्य चमकता जरूर दिखाई देगा, ठीक है। आप एक लोहे को ले लीजिए, लोहा में जंग बहुत ज्यादा लगा हुआ है। वर्तमान के समय में लोहा लेकर के जितना ही रगड़ेंगे, भविष्य में जितना रगड़ते जाएंगे लोहे पर उतनी तेज धार चढ़ती चली जाएगी। और एक समय ऐसा आएगा जब वही जो लोहा मतलब कि इतना खराब लग रहा था देखने में, लेकिन वर्तमान में जैसे जैसे आप उसे रगड़ते हैं भविष्य में उसी तरीके से उसमें धार और उसमें चमक आने लगती है। उसी तरीके से आपका जीवन भी है। आज अगर आप लोहे के समान जंग आपके जीवन में लग गया है, अर्थव्यवस्था से लेकर के सारी चीजें चरमरा गई है, लेकिन आज अगर अपने आप को जो है आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकाल करके अपने आप को रगड़ रहे हैं तो निश्चित तौर पर आने वाले वक्त में उसी लोहे के डंडे की, लोहे के जो गाटर है उसी की भांति आपके अंदर भी धार आएगी और एक सफलता का सूर्योदय चमकता दिखाई देगा। निश्चित तौर पे आप आगे जाएंगे और समाज में एक अलग नाम अपने आप को स्थापित करेंगे। कुछ यहां पर है नहीं, अपने नाम को स्थापित करके जो व्यक्ति चला गया निश्चित तौर पे वही जीवन में सफल है, बाकी अपना तो हर कोई कर रहा है, ठीक है। चलिए, उम्मीद है कि अच्छी लगी होगी वीडियो और यह श्रृंखला आपको पसंद आई होगी। तो इस श्रृंखला को, इस प्लेलिस्ट को जितना हो सके उतना शेयर करिएगा। मुझे अपने अगर गुरुदक्षिणा की मांग करूं तो यही है, जितना हो सके इस प्लेलिस्ट को आप शेयर करिएगा, जितने भी आपके कॉलेज वगैरह के ग्रुप हैं हर जगह, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।